नमस्कार, आप देख रहे हैं Asia News India और मैं आपके साथ सृष्टि जैन। देश गांधी जी की 74वीं पुण्यतिथि मना रहा है। भारत की स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख नायक गांधी जी ने देश के लिए जो किया वो सदियों तक देश कभी नहीं भुला पाएगा। वो एक ऐसे महापुरुष थे जो अहिंसा के पुजारी थे, जिनके आदर्शों और सत्य की ताकत ने अंग्रेजों को भी झुकने पर मजबूर कर दिया। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास के स्वर्णिम पन्नों पर गांधी जी का नाम हमेशा लिखा रहेगा। गांधी जी को कोई प्यार से बापू तो कोई राष्ट्रपिता कहता है। 2 अक्टूबर अठारह सौ उनसठ को गुजरात के पोरबंदर में इनका जन्म हुआ। इनके पिता का नाम करमचंद गांधी और माता का नाम पुतलीबाई था। गांधी जी बचपन से ही धार्मिक थे। वे अहिंसा के पुजारी और हमेशा सत्य के मार्ग पर चलने वाले थे। गांधी जी बचपन में पढ़ाई में काफ़ी तेज थे। अंग्रेजी में वे निपुण थे। गांधी जी की तेरह साल की उम्र में उनकी शादी हो गई। शादी कस्तूरबा से हुई, जो कि उनसे छः महीने बड़ी थी। गांधी जी के चार बेटे हुए, जिनके नाम हरेलाल, मनीलाल, रामलाल और देवदास हैं। महात्मा गांधी देश के राष्ट्रपिता कैसे बने, ये देखिए। दरअसल सुभाष चंद्र बोस और महात्मा गांधी के बीच मतभेदों की बात कही जाती है, लेकिन सबसे पहले नेताजी ने ही 6 जुलाई 1944 को रंगून रेडियो स्टेशन से दिए गए अपने भाषण में गांधी जी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया। नेताजी ने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना करते हुए गांधी जी से आशीर्वाद मांगा था और अपने भाषण के अंत में सुभाष चंद्र बोस ने कहा कि हमारे राष्ट्रपिता भारत की आज़ादी की पवित्र लड़ाई में मैं आपसे आशीर्वाद और शुभकामनाओं की कामना करता हूँ। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की मौत 1948 में नाथूराम गोडसे ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। राष्ट्रपिता की पुण्यतिथि पर पीएम नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि बापू की पुण्यतिथि पर उन्हें याद कर रहा है और उनके आदर्शों, विचारों को और अधिक लोकप्रिय बनाने का हमारा सामूहिक प्रयास रहेगा। इसके अलावा कांग्रेस नेता ने गांधी जी को श्रद्धांजलि की और हिंदुत्व का एजेंडा चलाने लगे। राहुल ने सोशल मीडिया पर ट्वीट किया और लिखा कि एक हिंदुत्ववादी ने गांधी जी को गोली मारी थी। सब हिंदुत्ववादियों को लगता है कि गांधी जी नहीं रहे, जहां सत्य है वहां आज भी बापू जिंदा हैं। जिसके बाद एक बार फिर से सियासी माहौल गर्मा गया। अब तक के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए Asia News India.